जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का कैरियर पॉइंट यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, अगर आप लोग एसएससी एमटीएस हवलदार के लिए तैयारी करें तो दोस्तों आज का जो टॉपिक है वो महिला प्रीमियर लीग 2023 का और बहुत ही ट्रेंडिंग टॉपिक है दोस्तों, जो आपके एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे। दोस्तों आपके कम से कम दो से चार नंबर आप यहाँ पर पक्के कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो के अंत तक बने रहना, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए रामबाण वीडियो रहने वाली है। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। फ्रेंड्स, डेली एसएससी एमटीएस हवलदार के लिए यहाँ पर मॉक टेस्ट होते हैं जो कि आपके लिए बिल्कुल फ्री रहते हैं। और आप अगर इसका पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं दोस्तों, पीडीएफ भी आपके लिए बिल्कुल फ्री है, जहां पर आपको पीडीएफ मिलेगा वो दोस्तों हमारा टेलीग्राम चैनल है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। टेलीग्राम चैनल को आप लोग ज्वाइन कीजिए और दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर करना। अगर आप हमारे चैनल पर नए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना फ्रेंड्स, जिससे कि आने वाली लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो को शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स, महिला प्रीमियर लीग 2023 का खिताब kis team ne jeeta है? डब्ल्यूपीएल दोस्तों क्या होता है, women premier league, महिला प्रीमियर लीग 2023 का पहला खिताब जीता है मुंबई इंडियंस ने। ठीक है दोस्तों, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी यहाँ पर डिस्कस करेंगे। मुंबई इंडियंस ने दिल्ली कैपिटल को सात विकेट से हराकर पहला प्रीमियर लीग 2023 का खिताब जीत लिया है। तो आपका आंसर हो जाएगा मुंबई इंडियंस, और किसको हराकर? दिल्ली कैपिटल्स को। ठीक है ना। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, महिला प्रीमियर लीग 2023 का आयोजन कहाँ हुआ है? फ्रेंड्स, महिला प्रीमियर लीग का आयोजन मुंबई भारत में किया गया है। Option number B right answer होगा, मुंबई भारत। नेक्स्ट है, वर्ष 2023 में महिला प्रीमियर लीग का कौन सा संस्करण खेला गया? फ्रेंड्स याद रखना, पहला संस्करण खेला गया है महिला प्रीमियर लीग का। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए पहला राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है नेक्स्ट है फ्रेंड्स, महिला प्रीमियर लीग 2023 में किस खिलाड़ी ने ऑरेंज कैप जीती है? तो फ्रेंड्स WPL 2023 में किस खिलाड़ी ने ऑरेंज कैप जीती है? तो याद रखना, मेग लेनिंग ने ऑरेंज कैप जीती है। और दोस्तों ये दिल्ली कैपिटल की खिलाड़ी हैं, आप लोग याद रखना। तो दिल्ली कैपिटल की कप्तान मेग लेनिंग ने नौ मैचों की नौ पारियों में कुल 345 रन बनाए हैं। और दोस्तों ऑरेंज कैप किसको दी जाती है? जो सबसे अधिक रन बनाता है ना, उसको ऑरेंज कैप दी जाती है, सर्वाधिक रन बनाने वाले खिलाड़ी को। ठीक है, तो इन्होंने 345 रन सबसे अधिक बनाए हैं। तो मेग लेनिंग जो है ये दिल्ली कैपिटल की प्लेयर हैं। ठीक है, कप्तान है दोस्तों, याद रखना। ठीक है, नेक्स्ट है, महिला प्रीमियर लीग 2023 में किस खिलाड़ी ने पर्पल कैप जीती है? तो फ्रेंड्स याद रखना, ये जीती है हेली मैथ्यूज ने। ठीक है ना, ये मुंबई इंडियंस की खिलाड़ी हैं। तो हेली मैथ्यूज ने पर्पल कैप जीती है महिला प्रीमियर लीग 2023 में। ऑप्शन नंबर बीस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर हो जाएगा हेली मैथ्यूज। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं फ्रेंड्स। हेली मैथ्यूज ने मुंबई इंडियंस के लिए पहले सीजन में कुल 10 मैच खेले हैं, जिसमें उन्होंने 16 विकेट लिए हैं। तो पर्पल कैप दोस्तों किसको दी जाती है अगर आपसे पूछा जाए तो दोस्तों याद रखना, सर्वाधिक विकेट लेने वाले खिलाड़ी को पर्पल कैप दी जाती है। ठीक है, ऑरेंज कैप जो है वो सबसे अधिक रन बनाने वाले खिलाड़ी को दी जाती है और पर्पल कैप जो है वो सबसे अधिक विकेट लेने वाले खिलाड़ी को दी जाती है। तो हेली मैथ्यूज जिन्होंने कुल 10 मैचों में 16 विकेट लिए हैं और इनको पर्पल कैप दी गई है। और ये किस टीम की है? तो याद रखना मुंबई इंडियंस से।
नेक्स्ट है फ्रेंड्स, महिला प्रीमियर लीग 2023 का शुभंकर क्या है? तो दोस्तों 2023 प्रीमियर लीग का शुभंकर क्या है? तो फ्रेंड्स याद रखना शक्ति। क्या है दोस्तों? शक्ति महिला प्रीमियर लीग 2023 का शुभंकर है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिएगा फ्रेंड्स, महिला प्रीमियर लीग 2023 में most valuable player of the tournament कब और किस खिलाड़ी ने जीता है? तो फ्रेंड्स किसने जीता है? तो दोस्तों याद रखना हेली मैथ्यूज ने जीता है, जो कि मुंबई इंडियंस है, ठीक है ना। Most valuable player of the tournament का खिताब जीता है हेली मैथ्यूज ने। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखते हैं फ्रेंड्स, हेली मैथ्यूज ने इस टूर्नामेंट में दो सौ इकहत्तर रन बनाए हैं और 16 विकेट लिए हैं, ठीक है। तो इनको most valuable player of the tournament चुना गया है, ठीक है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है, महिला प्रीमियर लीग 2023 की पहली हैट्रिक लेने वाली पहली गेंदबाज कौन बनी है? पहली हैट्रिक लेने वाली पहली गेंदबाज कौन बनी है? तो याद रखना ईसी वोंग बनी है, जो कि मुंबई इंडियंस की प्लेयर है, ठीक है ना। किस टीम की अगर टीम आपसे पूछा जाए तो फ्रेंड्स याद रखना Mumbai Indians. Option number A friends Issy Wong right answer होगा। नेक्स्ट है, महिला प्रीमियर लीग 2023 WPL 2023 का फाइनल मैच किस स्टेडियम में खेला गया? फ्रेंड्स फाइनल मैच खेला गया ब्रेबॉर्न स्टेडियम में, जो कि मुंबई में है, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा option number C Brabourne stadium Mumbai आपका इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, महिला प्रीमियर लीग 2023 में फेयर प्ले अवार्ड kis team ne jeeta है? फ्रेंड्स महिला प्रीमियर लीग 2023 में फेयर प्ले अवार्ड जीता है मुंबई इंडियंस ने और दिल्ली कैपिटल्स, दोनों ने फेयर प्ले अवार्ड जीता है। तो आंसर हो जाएगा option number C right answer होगा, ठीक है ना। याद रखना मुंबई इंडियन और दिल्ली कैपिटल। देखिए फ्रेंड्स आपके लिए मेहनत कर रहे हैं फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक शेयर करना और चैनल पर अगर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, महिला प्रीमियर लीग 2023 के फाइनल मैच में प्लेयर ऑफ द मैच का पुरस्कार किस खिलाड़ी ने जीता? प्लेयर ऑफ द मैच का पुरस्कार जीता है नेट स्क्यूअर ब्रंट ने, और ये किस टीम की है? एम आई यानी मुंबई इंडियंस की खिलाड़ी हैं नेट स्क्यूअर ब्रंट, ठीक है ना। इन्होंने प्लेयर ऑफ द मैच इनको चुना गया है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट फ्रेंड्स, महिला प्रीमियर लीग 2023 के पहले संस्करण में कितनी टीमों ने हिस्सा लिया या शामिल हुई थी? तो फ्रेंड्स कुल 5 टीम इसमें शामिल हुई थी, ठीक है ना। पहले संस्करण में कुल 5 टीम, टीमों ने हिस्सा लिया था। Option number C right answer होगा। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, मुंबई इंडियंस और गुजरात जॉइंट्स के बीच महिला प्रीमियर लीग 2023 का पहला मैच किस स्टेडियम में खेला गया? तो फ्रेंड्स मुंबई इंडियन और गुजरात जॉइंट के बीच में महिला प्रीमियर लीग का पहला मैच खेला गया था डी वाई पाटिल स्टेडियम में। ये कहां पर फ्रेंड्स? ये मुंबई में है। तो याद रखना option number B right answer होगा डी वाई पाटिल स्टेडियम, जो कि मुंबई में है।
नेक्स्ट फ्रेंड्स नेक्स्ट फ्रेंड्स महिला प्रीमियर लीग की नीलामी में सबसे महंगी बिकने वाली महिला खिलाड़ी कौन बनी है? फ्रेंड्स याद रखना स्मृति मंधाना है जो सबसे महंगी बिकने वाली महिला खिलाड़ी बनी है। Option number A right answer होगा स्मृति मंधाना। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं फ्रेंड्स, स्मृति मंधाना महिला प्रीमियर लीग 2023 की नीलामी में उच्चतम बोली जीत कर तीन दशमलव चार करोड़ रुपए में रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु के लिए शामिल हुई हैं, ठीक है ना। इन्होंने कौन सी टीम के लिए खेली है? आरसीबी, रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु में ये शामिल हुई है और इनकी बोली कितनी लगी? तीन दशमलव चार करोड़, जो कि सबसे अधिक है। नेक्स्ट है महिला प्रीमियर लीग 2023 में emerging player of the tournament का खिताब किसने जीता है? फ्रेंड्स किसने जीता है? यस्तिका भाटिया ने जीता है, कि जो कि मुंबई इंडियंस की प्लेयर हैं। तो दोस्तों याद रखिएगा emerging player of the tournament का खिताब जीता है यस्तिका भाटिया ने, जो कि मुंबई इंडियंस है। Option number A right answer होगा। नेक्स्ट है महिला प्रीमियर लीग 2023 में best catch of the tournament का पुरस्कार किस खिलाड़ी ने जीता है? फ्रेंड्स याद रखना हरमनप्रीत कौर ने महिला प्रीमियर लीग 2023 में best catch of the tournament का खिताब जीता है। Option number D right answer होगा हरमनित, हरमनप्रीत कौर। नेक्स्ट है फ्रेंड्स महिला प्रीमियर लीग 2023 में powerful striker of the tournament का पुरस्कार किस खिलाड़ी ने जीता है? तो फ्रेंड्स ये पुरस्कार जीता है सोफी डिवाइन ने, जो कि रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु की प्लेयर हैं। तो याद रखना powerful striker of the tournament है महिला प्रीमियर लीग 2023 की खिताब है सोफी डिवाइन ने जीता है। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है मुंबई इंडियंस ने महिला प्रीमियर लीग 2023 का खिताब किस खिलाड़ी की कप्तानी में जीता है? तो फ्रेंड्स याद रखना हरमनप्रीत कौर की कप्तानी में मुंबई इंडियन इंडियंस ने महिला प्रीमियर लीग 2023 का पहला खिताब जीता है। Option number D right answer होगा हरमनप्रीत कौर। नेक्स्ट है फ्रेंड्स महिला प्रीमियर लीग 2023 का आयोजन कब से कब तक हुआ? तो फ्रेंड्स कब से कब तक हुआ है? तो याद रखना 4 मार्च से 26 मार्च 2023 तक महिला प्रीमियर लीग 2023 का आयोजन किया गया। ऑप्शन नंबर सी 4 मार्च से 26 मार्च 2023 तक। नेक्स्ट है महिला प्रीमियर लीग 2023 की नीलामी में सबसे महंगी बिकने वाली विदेशी महिला खिलाड़ी कौन बनी है? फ्रेंड्स याद रखना एशली गार्डनर और नेट स्कीवर दोनों जो हैं सबसे महंगी बिकने वाली विदेशी महिला हैं। Option number C right answer होगा। और कितनी राशि फ्रेंड्स है, अगर आपको इनसे दोनों की राशि पूछा जाए तो तीन दशमलव दो जीरो करोड़, ठीक है ना, तीन दशमलव दो जीरो करोड़ राशि में ये दोनों बिकी हैं, ठीक है ना।
नेक्स्ट है फ्रेंड्स, महिला प्रीमियर लीग 2023 में कुल कितने मैच खेले गए? तो फ्रेंड्स महिला प्रीमियर लीग 2023 में कुल मैच 22 खेले गए हैं। Option number C 22 right answer होगा। नेक्स्ट है, महिला प्रीमियर लीग 2023 में मुंबई इंडियंस की टीम का मुख्य कोच कौन है? तो फ्रेंड्स याद रखना शार्लेट एडवर्ड्स मुंबई इंडियंस के कोच हैं और ये कहाँ से हैं? तो फ्रेंड्स याद रखना ये इंग्लैंड से हैं और ये मुंबई इंडियंस के कोच हैं, ठीक है ना। Option number A right answer होगा शार्लेट एडवर्ड्स। नेक्स्ट है, नीता अंबानी ने मुंबई इंडियन टीम को कितनी राशि में खरीदा था? तो फ्रेंड्स याद रखना 912 करोड़ में नीता अंबानी ने मुंबई इंडियंस की टीम को जीत खरीदा था। Option number B right answer होगा 912 करोड़। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, महिला प्रीमियर लीग के पहले संस्करण का प्रायोजक कंपनी कौन सी है? तो फ्रेंड्स महिला प्रीमियर लीग 2023 का संस्करण का प्रायोजक कंपनी कौन सी है? तो फ्रेंड्स हमारे देश की कंपनी टाटा कंपनी है, याद रखना। Option number C right answer होगा टाटा। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, महिला प्रीमियर लीग 2023 की विजेता टीम को कुल कितनी राशि प्रदान की गई? तो फ्रेंड्स याद रखना कुल राशि 6 करोड़ प्रदान की गई महिला प्रीमियर लीग 2023 की विजेता टीम को। Option number C right answer होगा 6 करोड़, आप लोग फ्रेंड्स याद रखना। नेक्स्ट है, महिला प्रीमियर लीग 2023 का पहला मैच किन दो टीमों के बीच में खेला गया था? तो पहला जो मैच खेला गया था फ्रेंड्स वो खेला गया था मुंबई इंडियन और गुजरात जॉइंट्स के बीच में। किसके बीच में? मुंबई इंडियन और गुजरात जॉइंट के बीच में महिला प्रीमियर लीग 2023 का पहला मैच खेला गया। Option number C right answer होगा। और इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिएगा, मुंबई इंडियंस ने पहले मैच में गुजरात जॉइंट्स को 143 रन से हराया है, ठीक है ना। नेक्स्ट देखिएगा, महिला प्रीमियर लीग 2023 में किस खिलाड़ी ने एक पारी में सर्वाधिक 99 रन बनाए? तो दोस्तों किसने बनाए हैं? तो याद रखना सोफी डिवाइन ने बनाए, जो कि आरसीबी रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु की खिलाड़ी हैं। तो सबसे अधिक रन बनाए इन्होंने एक पारी के अंदर 99 run. Option number difference Sophie Devine इस क्वेश्चन के लिए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, महिला प्रीमियर लीग 2023 में किस खिलाड़ी ने सर्वाधिक छक्के लगाए? तो फ्रेंड्स याद रखना किस खिलाड़ी ने, सोफी डिवाइन ने और शेफाली वर्मा ने, दोनों ने तेरह तेरह छक्के लगाए सबसे अधिक। तो ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स, सोफी डिवाइन और शेफाली वर्मा, आप लोग फ्रेंड्स याद रखना। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है फ्रेंड्स, महिला प्रीमियर लीग 2023 के सभी मैच किस क्रिकेट स्टेडियम में खेले गए? तो फ्रेंड्स याद रखना ये खेले गए हैं डी वाई पाटिल स्टेडियम मुंबई में, ब्रेबॉर्न स्टेडियम मुंबई में, दोनों में खेले गए। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दोनों आप लोग याद रखना friends, D Y Patil stadium और ब्रेबॉर्न स्टेडियम जो कि दोनों मुंबई में है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, नेक्स्ट है फ्रेंड्स, महिला प्रीमियर लीग 2023 के सभी मीडिया राइट किस कंपनी ने खरीदे हैं? तो फ्रेंड्स 2023 का महिला प्रीमियर लीग का जो आयोजन है उसके अंदर जो सभी मीडिया राइट खरीदे हैं वो किस कंपनी ने खरीदे हैं? तो याद रखना वायाकॉम 18 ने सभी मीडिया राइट खरीदे हैं। ऑप्शन नंबर डी वायाकॉम 18 आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, टाटा महिला प्रीमियर लीग का संचालन किस संस्थान द्वारा किया जाता है? तो फ्रेंड्स याद रखना ये बीसीसीआई के द्वारा संचालन किया गया है, ठीक है ना। याद रखना महिला प्रीमियर लीग का जो संचालन हुआ है वो बीसीसीआई के द्वारा किया गया है। Option number A friends right answer होगा। दोस्तों अगर आपसे पूछा जाए बीसीसीआई का फुल फॉर्म क्या होता है तो फ्रेंड्स याद रखना board of control for cricket in India. फिर से सुन लीजिएगा friends, board of control for cricket in India. इसकी स्थापना फ्रेंड्स 1928 में की गई थी, आप लोग याद रखना। अगर आपसे पूछा जाए इसका मुख्यालय कहाँ पर है तो फ्रेंड्स इसका मुख्यालय मुंबई में है, आप लोग याद रखना कहाँ पर है, मुंबई में। और इसके अध्यक्ष कौन है वर्तमान में? तो बीसीसीआई के वर्तमान अध्यक्ष हैं रोजर बिन्नी। और अगर आपसे पूछा जाए इसके उपाध्यक्ष कौन है तो फ्रेंड्स राजीव शुक्ला वर्तमान में बीसीसीआई के उपाध्यक्ष हैं राजीव शुक्ला। और इसके सचिव कौन है? तो फ्रेंड्स जैसा जो है वो बीसीसीआई के वर्तमान में सचिव हैं। तो फ्रेंड्स ये कुछ क्वेश्चन थे जो आपके WPL women premier league 2023 का जो पहला संस्करण हुआ है उसका पूरा डाटा मैंने आपको यहाँ पर कराया, पूरा एनालिसिस यहाँ पर कराया। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना फ्रेंड्स, जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगा। और फ्रेंड्स ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करना जिससे हमें मोटिवेशन मिले, और कमेंट करना फ्रेंड्स आपको वीडियो कैसी लगी और किस टॉपिक पर आपको नेक्स्ट वीडियो चाहिए। अगर फ्रेंड्स आप इसका पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं, पीडीएफ के लिए आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करेंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। साथ में दोस्तों बता देता हूँ एमटीएस के लिए डेली यहाँ पर मॉक टेस्ट होते हैं। सुबह नौ बजे आपका मॉक टेस्ट होता है, दोपहर आपका साढ़े बारह बजे एसएससी एमटीएस का मॉक टेस्ट है फ्रेंड्स, ठीक है। उसके बाद में आपका इवनिंग में साढ़े छः बजे एसएससी एमटीएस का मॉक टेस्ट और रात को साढ़े आठ बजे भी एसएससी एमटीएस का बिल्कुल फ्री मॉक टेस्ट होता है। सभी का पीडीएफ बिल्कुल फ्री दिया जाता है। तो जल्दी इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और फ्रेंड्स लाइक शेयर करना जिससे हमें मोटिवेशन मिले। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स, तब तक गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।